जल्दी से सारी गायों को पानी पिला दूँ, आज बहुत सारा काम है। अरे गौ माता, जल्दी जल्दी पानी पियो, क्या कर रही हो? मेरे पास आज बहुत काम है, मैं फ्री नहीं हूँ कि तुम्हारे पास बहुत देर तक खड़ी रहूँगी या मैं तुमसे बात करूँगी। सुनो, आज मैं तुमसे बात बात नहीं कर पाऊँगी, बिना नखरे दिखाए जल्दी से पानी पी लो। हाँ हाँ जल्दी पियो जल्दी पियो, जल्दी से सारा पानी फिनिश करो। अभी और भी गौ माता खड़ी हैं, उनको भी पिलाना है। हुँ? तुम ही अकेले नहीं हो, जल्दी जल्दी पियो। पता है आज मैं अपनी गौ माताओं को इतनी जल्दी जल्दी पानी क्यों पिला रही हूँ? क्योंकि आज मेरे पास बहुत सारा काम है। मेरे घर में पूजन जो है ना, तो खाना भी बनाना पड़ेगा, पूजा का सामान भी बनाना पड़ेगा, खीर पूड़ी हलवा चना सब कुछ बनाना पड़ेगा। इसलिए मैं सोच रही हूँ जल्दी जल्दी से पहले गौ माता की पूजा की जाए, फिर घर में खाना बनाया जाए, फिर भोलेनाथ की पूजा की जाए। और वैसे भी खाना ज़्यादा बनना है क्योंकि बहुत सारे मेहमान आने हैं, इसीलिए। और ये मेरी गौ माता है ना, ये बहुत नखरेबाज है, इतना नखरा दिखाती है, इतना नखरा दिखाती है कि पूछो मत। आप बैठी हो तो लो, हम भी बैठ ही गए, ठीक है। अब इत्मीनान से पी लो, अब आपको आधा प्यासा तो छोड़ के हम जा नहीं सकते। क्यों गौ माता, हम आपको भोलेनाथ का गाना सुनाएं क्या? ओ मेरा भोला है भंडारी, करे नंदी की सवारी, शंभुनाथ रे ओ भोलेनाथ रे। कैसा लगा? जल्दी से पियो, अब गाना मत सुनो। हे भगवान, इस औरत से तो ना हम हार ही गए हैं, क्या बताएं इसको। क्या हुआ अम्मा जी? क्या हुआ क्या हुआ कर रही हो, तुम्हें पता नहीं है क्या? घर में कितना सारा काम पड़ा है, हैं? आज पूजा होनी है, तुम्हारे दिमाग में नहीं है क्या ये बात? हुँ? कि तुरंत ही एक कान से सुनती हो दूसरे से निकाल देती हो। हमने क्या कहा था? सारी गायों को पानी पिला के तुरंत वापस आओ। ये तो नहीं कहा था तुम वहां बैठ के उनको गाना सुनाना। हुँ? वो तुम्हारा गाना सुन रही है क्या? नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है, हम पानी पिला रहे थे, अब वो धीरे धीरे पी रही थी तो हम भी बैठ गए, बस गाना गुनगुनाने लगे। फिर माँ क्यों नहीं वो जानती हैं, हैं? बोली तो नहीं सकती हैं, सुनाई तो उनको देता ही है ना। हुँ? क्यों नहीं सुन सकती हैं? मन की बात तो सबको ही जानता है। उधर पूजा का सामान लगाना है, हैं? पंडित जी आने वाले हैं, रिश्तेदार आने वाले हैं, हैं? और तुम यहाँ सुनाई और ना सुनाई कर रही हो। तुम्हें आज ही गाना सुनाना था उनको, हुँ? पहले उनकी पूजा कर लेती, फिर उनका गाना सुना देती। हुँ? पानी देने के लिए भेजा था कि उनको पानी दिखा दो, नहीं, ये भी जरूरी था। अरे एक बाल्टी रख के चली आती, पी लेती, दोबारा डाल देती, नहीं। इतना तुम्हारे समझ में कहाँ आता है कि आज पूजा पाठ का टाइम है, पूजन करवाना। थोड़ा सा पूजा में अगर विघ्न आ गई ना तो अम्मा जी ना छोड़ेंगी नहीं, तुम्हारे साथ साथ मुझे भी नहीं छोड़ेंगी। तुम्हें तो कुछ नहीं कहेंगी, निकाल देंगी, लड़का बिटिया है, ये है वो है, तुम तो समझदार हो। अरे सारा भार तो हमारे ऊपर आ जाएगा, हुँ? सारा छप्पर वो हमारे ऊपर रख देंगी। जानती हो ना तुम अम्मा जी को। और हम नहीं चाहते हैं कि पूजा में कोई भी कमी हो, कैसे भी, कि अम्मा जी कुछ कह पाए।
अरे वो माता, अब कहाँ जा रही हो? अब गाय को पानी ही दिखा दो। हम जा रहे हैं अंदर का काम देखेंगे, जब तक गाय पानी पी लेगी। हे भगवान, क्या बताएं, ये हमारी लक्ष्मी बहू ना एकदम से पागल हो गई है। आज ही अभी आप ही तो कह रही थी कि बाल्टी रख के आ जाती तो कुछ अंदर काम भी हो जाता, तो वही हम चले गए कि रख दें बाल्टी, पी लेगी गाय, हम कुछ अंदर का काम ही देख लेते हैं। चलो चलो, तुम अंदर ही चलो। ठीक है माँ जी। लक्ष्मी बहू के भरोसे अगर कोई काम छोड़ दो ना तो कुछ भी नहीं हो सकता है। ये काम बिगाड़ने के अलावा कुछ अच्छा तो कर ही नहीं सकती। अभी देखो इतने सारे मेहमान आने हैं, हैं? सब छीछा लेदर घर में पड़ी है, क्या बताएं, हमको समझ में नहीं आ रहा है। और अम्मा जी हैं तो अम्मा जी बस बैठे बैठे ऑर्डर चलाती हैं, अगर कोई काम बिगड़ जाए तो बस हमारे ऊपर टाट लेके सब चढ़ जाएंगी कि तुमने नहीं किया, तुमने ये नहीं किया, तुमने वो नहीं किया। अब बताइए हम अकेले कहाँ कहाँ देखें। ये हमारी लक्ष्मी बहू है, जहाँ जौन सा काम बता दो उसी को पकड़ के बैठ जाती है। ये नहीं कि चलो आज पूजन हो रहा है तो जल्दी जल्दी सारा काम निपटा लें, अभी खाना बनाने को पड़ा है, पूजन का सामान लगाने को पड़ा है, पंडित जी आके बैठ जाएंगे तो ले बस लेने के देने पड़ जाएंगे। फिर अम्मा जी को क्या है, बैठे बैठे ऑर्डर चलाना है उनको। चलो चलते हैं अंदर देखते हैं, नहीं तो इधर का देखेंगे सो अंदर का रह जाएगा, वो अंदर का देखेंगे तो इधर का रह जाएगा। पता नहीं परवतिया कहाँ चली गई, अभी तक पूजा का सामान भी नहीं लगाया है, लगा देती पंडित जी आने वाले होंगे।
इधर तो कोई भी दिखाई नहीं दे रहा, पता नहीं कहाँ गए सब लोग।
कौन है?
अरे हम हैं पंडित जी।
आइए पंडित जी आइए, बैठिए बैठिए पंडित जी।
लग रहा है हम जल्दी आ गए।
अरे नहीं पंडित जी, जल्दी कहाँ आ गए, टाइम से आ गए आप।
अरे वही तो बोल रहे हैं माता जी कि हम तो अपने टाइम से आ गए हैं, आपको तो अभी कोई इंतजाम दिख ही नहीं रहा है।
अरे बस बस एक मिनट रुकिए, अभी सारा इंतजाम लगा जा रहा है। पता नहीं ये बहू कहाँ चली गई है, ना लक्ष्मी बहू को पता है ना परवतिया को पता है। इतना दिमाग खराब किए हैं ये बहुएं कि बता नहीं सकती हूँ। इतना बता दिया था कि कल पूजन है, सब लोग अपने काम से एकदम से अलर्ट रहना, लेकिन नहीं सुनती कहाँ ये किसी की। परवतिया इधर आओ जरा। हाँ माँ जी बताइए। यहाँ सारा काम पड़ा है, हैं? पूजा की सामग्री नहीं लगाई, पंडित जी आ गए हैं, तुम्हारा कुछ नहीं हो पाया अभी तक। क्या बोला था हमने कल, हैं? कैसे पूजा होगी? तुम सुबह से यहाँ से वहां मटक रही हो, कितने बार बोला तुमसे, हो जाएगा माँ जी, हो जाएगा माँ जी, हो गया बताओ। अरे वो माँ जी हम कर ही रहे थे, हमने सोचा कि देखें लक्ष्मी बहू कहाँ चली गई, तो हम बस इसको देखने चले गए। ये थी तो गायों को पानी दे रही थी। अच्छा वो गायों को पानी दे रही थी तो तुम वहां जाके देख रही थी, हैं? वो तो चलो अपने काम में लगी हुई थी, तुम वहां कर क्या मुखियाई कर रही थी ये बताओ हमें। तुम्हें जो काम हमने सौंपा था तुमने वो किया या नहीं किया, इतना बताओ हमें।
माँ जी अभी हम सब किए दे रहे हैं। अभी थोड़ी देर में सारे मेहमान आने वाले हैं, मेरी बिटिया आने वाली है, वो ये सब देखेगी, मेरी बिटिया को ये सारी चीजें कतई पसंद नहीं है, लेकिन तुम सब जानती हो, लेकिन अपनी आदत से कभी बाज नहीं आ सकती हो परवतिया। हुँ? कब समझोगी? अरे पूरी उम्र निकल गई तुम्हें समझाते समझाते, हैं? तुम्हारा दिमाग आखिर रहता कहाँ है, इतना बता दो मुझे। मैं चार दिन पहले से तुमसे बता रही हूँ, इसीलिए मैं इतना पीछे से काम करवा रही हूँ कि आज ये कर लो, आज ये कर लो, आज ये कर लो, हुँ? लेकिन एंड टाइम में तुमने वही काम किया जिसका मुझे डर था। तुम ना वह अपने मन का ही करती हो। कौन है इतनी तेज तेज पाद रहा है यहाँ पे? शुद्ध जगह अशुद्ध कर रहा है, पूजन करवाना है। कौन है पाद रहा है? अम्मा जी हमारा इनाम ना लगा दी।
अरे माता जी पादा पूदी पे ध्यान मत दो, पूजन की सामग्री लगवाओ, पूजा शुरू की जाए। ये तो नेचुरल चीज़ें होती रहती है। ये साला पाद भी अभी निकलना था, लग रहा बहुत गैस बन गई है। यार ये लोग तो सब हंस रहे हैं यार, मजाक उड़ा रहे हैं।
ओहो पूरा दिमाग हिला के रख दिया। कौन पाद रहा है? परबतिया दिमाग दिमाग खराब है क्या? पंडित जी यहीं पे बैठे हैं, शर्म करो थोड़ा। अम्मा जी हम नहीं हैं, पंडित जी ही हैं जो पाद में पाद मारे जा रहे हैं। चलो हम तो बाहर जा रहे हैं, हमारा तो कोई काम भी नहीं है। पूजा वूजा तो मुझे लग रहा है होने से रही, यहाँ तो बस पदा पदाई चल रही है। अम्मा जी ने भी पता नहीं कौन से पदला पंडित को फोन कर दिया है, मार पाद पाद के घर भर दिया है। इतनी साफ सफाई की थी, पूरे घर में गंदगी गंदगी फैला के रख दी है।
मुझे लग रहा है घर जाना पड़ेगा, पेट खराब हो गया है मेरा। आज लग रहा है ज़्यादा खा लिया, पेट भड़बड़ा रहा है। पहले जाना पड़ेगा संडास संडास, फिर नहा धो के आना पड़ेगा पूजा करने। वैसे भी इनको लेट है पूजा में, जाता हूँ पहले निपट आता हूँ, कहीं बीच पूजा में काम खराब ना हो जाए। इसे बार बार पदाई की जाएगी तो ये बुढ़िया बहुत ख़राब है, कुछ बकवक ना दे कहीं, बेइज्जती का सवाल है। तो पूजा में पादना आदना गलत बात है। ये कह रहा था माता जी अभी कोई इंतजाम तो लगा नहीं है आपका पूजा का, मैं घर होके आता हूँ, जब तक आप लगवाइए इंतजाम।
बिल्कुल पंडित जी, रास्ता सामने है, जाइए आप। पहले आप जाके अपना शौच औच करके आइए, क्योंकि बहुत बदबूदार पाद रहे हैं आप। दिमाग हिल गया है हमारा, कहाँ से सड़ा गला खाना खा के आए हैं जो यहीं पे निकाल रहे हैं। अरे हम पूजा करने को बुलाए हैं, यहाँ घर सड़वाने को थोड़ी ना बुलाए हैं पंडित जी आपको।
अरे क्या बताएं माता जी, एक लोगों की यहाँ कथा थी, उनने बोला कि खाना खा के जाओ, और भूखा तो था ही मैं, खा लिया। अब मुझे लग रहा है खाना ज़्यादा हो गया, कई मेर की सब्जियां थी ना, खा लिया, सब्जी थोड़ी अच्छी बनी हुई थी। क्या बताऊं माता जी, ज़्यादा खा लिया, गैस बन गई है लग रहा है, दिक्कत हो रही है मुझे, तो मैं अभी जा रहा हूँ। मुझे लग रहा है ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, पूजा कर नहीं पाऊँगा।
बिल्कुल पंडित जी जाइए जाइए जल्दी, ऐसा ना हो जो यहीं बैठे बैठे हमारी कुर्सी भी खराब कर दें और यहीं निपट लें आप।
ठीक है माता जी, जा रहा हूँ मैं।
माता जी वो मैं क्या कह रहा था कि आज का ना रख के पूजा किसी और दिन रख ली जाए तो?
क्यों पंडित जी? क्या हुआ? है? अरे भाई, ये पादा पूदी तो होती रहती है पंडित जी। और भाई ये अभी आप ही ने बोला था कि नेचुरल चीज़ है तो भाई जाइए, शौच वौच करके आइए, नहा धो लेना, आके पूजन करवा देना। हमारा भाई हमारे मेहमान आने वाले हैं, कैसी बात कर रहे हैं आप?
अरे कोई बात नहीं माता जी कल का रख लीजिए, कल बोल दीजिएगा, हैं? एक दिन रुक जाएंगे मेहमान तो क्या दिक्कत है?
पंडित जी दिक्कत कोई नहीं है, मुहूर्त तो आज ही का था।
अरे माता राम, मुहूर्त हम ही ने तो निकाला था, अभी जाके पत्रा देखेंगे, कल का मुहूर्त निकाल लेंगे, कौन सी बड़ी बात है, वो तो हमारे हाथ में है। इसलिए बोल रहा हूँ कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, मुझे लग रहा है मैं ज़्यादा खा गया हूँ।
ठीक है ठीक है पंडित जी जाइए, वैसे भी हमारा कौन सा काम पूरा हुआ है, हैं? जब हमारे घर के लोग ही सही नहीं है तो पंडित जी कहाँ से सही निकल जाएंगे। जाइए पंडित जी जाइए।
जान बचाए लाखों पाए, लौट के बुद्धू घर को आए। अरे अगर आज पूजन में बैठ जाता ना तो आफत पड़ जाती, मुझे लग रहा है मेरा सोच वोच सब वहीं हो जाता। और ये माता राम, ये बुढ़िया इतनी खराब है कि वहीं वहीं पे कुचर कुचर मारती मुझे।
अब तुम क्या खड़ी हो इधर है मुंह बनाए, जाओ अब तुम काम करो अपना, अब जो मन करे वो करो। हुँ? अब तो सही है, अब तो खुश हो। क्यों जिस पंडित जी को हमने बोला था उनको क्यों नहीं बुलाया, पद्ना पंडित को क्यों बुला लिया? ये इसका अभी का रोग है, पूरी जिंदगी निकल गई इसको हकते पाते। ये पूजा कम हगाई पदाई ज्यादा करता है। अब दोबारा इसको मत बुला लेना, समझी ना? ठीक है माँ जी, हमने किया था उन पंडित जी को फोन तो वो कह रहे थे हम बाहर हैं पूजन करवा रहे हैं, तो हमने सोचा इन्हीं को बुला लें। पंडित जी को उनको फोन करो, वो कब आ रहे हैं, उन्हीं से पूजन करवाएंगे, इनको मत बुलाना आप। ठीक है।